पिछले लेक्चर्स में हमने यहाँ तक देखा था, ये F का जो x component है उसका वैल्यू हमने इतना फाइंड किया था। अब हम देखेंगे कि ये जो वैल्यू हमारे पास है इसको और शॉर्ट फॉर्म में कैसे हम फाइंड कर सकते हैं, ठीक है, मतलब इसको हम सॉल्व करेंगे। तो देखते हैं, उसके लिए मैं क्या करता हूँ, कुछ कंसिडर करता हूँ curly by curly V x V dot A, ठीक है। इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, curly by curly V x velocity और जो मैग्नेटिक वेक्टर पोटेंशियल है उसका स्केलर प्रोडक्ट क्या हो जाएगा, V x A x plus V y A y plus V z A z equal to, ये देखिए ये ज़ीरो हो जाएगा, we x के रिस्पेक्ट में इसका डिफ्रेंशिएशन ज़ीरो, इसका भी डिफ्रेंशिएशन ज़ीरो, इसका क्या हो जाएगा 1, तो क्या बचेगा ए एक्स बचेगा, ठीक है। अब यदि मैं दोनों साइड में इसका जो है निगेटिव कंपोनेंट कंसिडर करूँ ये वाला, ठीक है, क्योंकि यही मुझे चाहिए, इसका वैल्यू यहाँ निगेटिव है, ठीक है, तो ये मैं कंसिडर किया। तो as phi is independent of V x therefore we write, अब देखिए फाई क्या है, we x से इंडिपेंडेंट है, मतलब फाई जो है वेलोसिटी पर डिपेंड नहीं करता है, स्केलर कंपोनेंट है, ठीक है। तो उसका वैल्यू मैं क्या लिख सकता हूँ, ये ज़ीरो लिख सकता हूँ, ठीक है। तो फाई जो है यहाँ पर स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है, वो क्या करेगा, बस जो है डिस्टेंस पर जो है डिपेंड करेगा, ठीक है, मतलब पोजीशन कोऑर्डिनेट पर जो है वो क्या करेगा, डिपेंड करेगा, वेलोसिटी पर जो है डिपेंड नहीं करेगा। तो यहाँ पर curly phi by curly V x equal to मैं ज़ीरो लिख सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर माइनस वाला टर्म ये है मेरे पास माइनस एक्स, अब यदि यहाँ पर ज़ीरो मैं ऐड कर दूँ और ज़ीरो ऐड करने के बाद उसका वैल्यू ये रख दूँ तो मेरे पास क्या हो जाएगा, curly phi by curly V x minus का minus curly by curly V x vector V dot vector A equal to A क्या हो जाएगा, माइनस एक्स। अब इसको मैं दोनों में देखो curly by curly V x curly by curly V x common ले लेता हूँ, curly by curly V x क्या बचेगा, phi minus vector V dot sorry vector V dot vector A equal to minus x. अब यदि इसका मैं क्या करूँ, टाइम के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन करूँ, differentiate above equation with respect to time, तब मैं क्या पा जाऊँगा डी बाई डी टी इसका, ठीक है, ये मैंने डिफ्रेंशिएशन कर दिया और इसका वैल्यू क्या है, माइनस ए एक्स है, ठीक। यहाँ पर देखिए ये ज़ीरो हो जाएगा minus curly curly V x, तो इसका वैल्यू माइनस ए एक्स है, तो मुझे क्या मिलेगा minus d x by d t। मतलब मैंने इसका डिफ्रेंशिएशन किया, मतलब इसका डिफ्रेंशिएशन किया, क्योंकि दोनों का वैल्यू तो सेम है, ठीक है। तो इसके जगह पर मैं क्या लिख दिया, माइनस एक्स, तो minus common d x by d t, ये डी बाई डी टी, और इसका क्या हो जाएगा माइनस एक्स, तो माइनस एक्स ये, ठीक, मतलब minus T A x by d t ये मेरे पास है, देखिए minus T x by d t, तो इसके जगह पर मैं क्या लिख सकता हूँ, ये लिख सकता हूँ, ये वाला, ठीक। तो लिख देते हैं putting this value in equation 10। अब यहाँ पर देखिए curly by curly x curly by curly x दोनों में से कॉमन निकाल लूँगा, माइनस, तो यहाँ प्लस है वो माइनस हो जाएगा, तो क्या बचेगा यहाँ पर minus curly by curly x, वहाँ से मैंने निकाल लिया, अंदर में क्या बचा फाई, और ये प्लस था वो माइनस हो गया, vector v dot vector a, ये बचा। अब देखिए minus d A x by d t की जगह पर मैं रखूँगा इतना, तो ये माइनस तो हट गया, ये प्लस हो जाएगा, क्या बचेगा d by d t curly by curly v x curly by curly v x फिर से कॉमन निकल गया, क्या बचेगा अंदर में फाई, ये फाई माइनस ये vector v dot vector a। अब दोनों में देखिए इसका वैल्यू सेम है, ठीक है। इसको मैं यहाँ सॉल्व करता हूँ, एफ एक्स इक्वल टू हो जाएगा minus curly by curly x, q का अंदर में जो है मल्टीप्लाई कर देता हूँ, ठीक है, चार्ज है, तो minus curly by curly v x ये क्या हो जाएगा q into phi minus vector v dot vector a plus इसके अंदर में भी d by d t curly by curly. अब we x की जगह पर मैं क्या लिख सकता हूँ, एक्स डॉट लिख सकता हूँ, क्योंकि वेलोसिटी यहाँ पर क्या है उसका पोजीशन कोऑर्डिनेट are dot होता है, तो एक्स कंपोनेंट के लिए एक्स डॉट हो जाएगा ये वाला, ठीक है। तो we x की जगह पर मैं लिख सकता हूँ एक्स डॉट, ठीक है, ये वेलोसिटी है एक्स कंपोनेंट वेलोसिटी का। तो क्या हो जाएगा, ये क्यू का मल्टीप्लाई हुआ तो q phi minus vector v dot vector a, ये हो गया। Define the generalized potential u equal to q phi minus v into v dot a। इसका वैल्यू मैं क्या करता हूँ, एक जनरलाइज्ड पोटेंशियल you जो है डिफाइन करता हूँ, ठीक है। अब ये जनरलाइज्ड पोटेंशियल कैसे होगा ये देखेंगे आगे, ठीक है। यहाँ पर देखिए एफ एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, F x equal to q तो अंदर में चल, ये f x equal minus curly by curly x, इसका वैल्यू you रख दिया मैं, तो minus curly u by curly x plus d by d t curly by curly x dot, और उसकी जगह पर फिर से यू रख दिया। It is clear that u is a function of x and v x या x dot, ठीक है। u क्या है, इसका फंक्शन है। In general u is function of q j and q j dot, ठीक है। जनरलाइज्ड कोऑर्डिनेट के टर्म में क्या हो जाएगा, क्यू जे और क्यू जे डॉट का भी फंक्शन होगा। क्यू जे क्या है, जनरलाइज्ड कोऑर्डिनेट है, और क्यू जे डॉट क्या है, जनरलाइज्ड वेलोसिटी है। And is known as generalized potential और वेलोसिटी डिपेंडेंट पोटेंशियल। इस पोटेंशियल को क्या बोलते हैं, जनरलाइज्ड पोटेंशियल या वेलोसिटी डिपेंडेंट पोटेंशियल बोलते हैं, ठीक है। वेलोसिटी पर डिपेंड कर रहा है, देखिए, ठीक। तो ये क्या हो जाएगा, अब ये क्या होता है, क्यू जे, इसको क्यू जे से रिप्रेजेंट करते हैं, तो यहाँ पर क्यू जे इक्वल टू क्या हो जाएगा, एफ एक्स, ठीक है। यही तो है जनरलाइज्ड पोटेंशियल, जो कि इसका वैल्यू है यहाँ एफ एक्स, ठीक, equal to minus curly U by curly x plus d by d t curly U by curly q j dot हो जाएगा, मतलब जनरलाइज्ड वेलोसिटी के टर्म में ये हो जाएगा क्यू जे, ये क्यू जे डॉट हो जाएगा। We have from Lagrange equation. अब लैग्रांज के इक्वेशन से हम जानते हैं, ये हमारे पास लैग्रांज का इक्वेशन है, d by d t curly T by curly q j dot minus curly T by curly q j equal to q j. अब क्यू जे का वैल्यू मैं ये पुट कर देता हूँ तो ये मुझे मिल जाएगा, ठीक है। अब डी टी वाला टर्म इधर ले जाऊँगा तो ये क्या हो जाएगा, टी माइनस you के रूप में मुझे मिल जाएगा d by d t curly by curly q j dot curly by curly q j dot, ये टी माइनस you हो जाएगा, ये इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक, और प्लस हो जाएगा तो फिर से माइनस कॉमन निकालूंगा तो माइनस हो जाएगा, तो curly by curly q j, ये टी का टी और माइनस you, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, फिर से इधर आया तो प्लस हो गया है, तो ठीक, equal to 0। We can write d by d t curly, अब टी माइनस you क्या होता है, Lagrangian, ठीक है, curly L by curly q j dot minus curly L by curly q j equal to 0। Where Lagrangian L equal to, जहाँ Lagrangian का वैल्यू क्या होता है, L equal to T minus U होता है, इसको लिख सकते हो L equal to T minus q phi minus vector v into vector A, SI unit में होता है। यदि इसको CGS unit में हम लिखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, L equal to हो जाएगा T minus q into phi minus vector v upon c into A, ये हो जाता है। वहाँ पर CGS unit में हम क्या लिखते हैं, v को जो है v upon c लिखते हैं, ठीक है, जहाँ c क्या है, स्पीड ऑफ लाइट होता है, ठीक, तो ये हम लिख सकते हैं। अब देखेंगे हम Hamiltonian for a charge particle in an electromagnetic field, ठीक है। तो ये टॉपिक जो है आपको Hamiltonian formulation देखने के बाद समझ में आएगा, क्योंकि उसमें हम देखेंगे Hamiltonian फंक्शन, ठीक है, तो उसका यूज़ इसमें किया गया है Hamiltonian फंक्शन का। तो आप इसको अच्छे से समझना चाहते हैं तो पहले Hamiltonian formulation को देख लीजिए, ठीक है। Then we have the Lagrangian in an electromagnetic field. अभी हमने देखा जस्ट पीछे कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड में जो Lagrangian है उसका फॉर्मूला ये है, ठीक है, जहाँ ये Q क्या है, Q जो है चार्ज, जो पार्टिकल है उस पर चार्ज है, ठीक है, और यहाँ A क्या है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेक्टर पोटेंशियल है, ठीक। तो यहाँ पर L equal to मैं लिख सकता हूँ जनरलाइज्ड, ये क्या है, जनरलाइज्ड कोऑर्डिनेट के टर्म में जो है काइनेटिक एनर्जी है, तो यहाँ पर t equal to हो जाएगा summation J 1/2 m q j dot square, जहाँ क्यू जे डॉट क्या है, जनरलाइज्ड वेलोसिटी है, ठीक है। हम जानते हैं t equal to क्या आता है, 1/2 mv square होता है, तो v जो वेलोसिटी होता है, ठीक है, यहाँ पर जो वेलोसिटी होगा, ठीक है, Lagrangian के लिए वो होता है जनरलाइज्ड वेलोसिटी, मतलब d q j upon d t, ठीक है। टाइम के रिस्पेक्ट में जनरलाइज्ड कोऑर्डिनेट का जो डिफ्रेंशिएशन किया जाता है उसको जनरलाइज्ड कोऑर्डिनेट बोल सॉरी जनरलाइज्ड वेलोसिटी बोलते हैं, तो उसका स्क्वायर है ये, ठीक है। माइनस क्यू, ये क्या है, चार्ज है, ठीक है, इंटू फाई माइनस, इसी प्रकार ये क्या हो जाएगा, v भी क्या हो जाएगा, अब वेलोसिटी ना रहकर जनरलाइज्ड वेलोसिटी हो जाएगा, और जनरलाइज्ड वेलोसिटी को मैं किससे रिप्रेजेंट करूंगा, क्यू जे डॉट से अपॉन सी, और ये भी वेक्टर पोटेंशियल है तो ये ए जे हो जाएगा जेथ टर्म, ठीक है। ये भी जो है फंक्शन है, हम जानते हैं, पीछे हमने देखा है, ठीक है, किसका फंक्शन है, एक्स वाई जेड का था, ठीक है, ये जो है एक्स वाई जेड और टी का फंक्शन था, ठीक है, तो ये भी हो जाएगा। Now jth coordinate momenta is given by, हम जानते हैं कि जो पी जे होता है जनरलाइज्ड मोमेंटम होता है, ठीक है, वो किस रूप में रिप्रेजेंट होता है Lagrangian के टर्म में, curly L upon curly q j dot। तो एक curly L upon curly q j dot इसका निकालूंगा तो ये 2 मतलब क्यू जे डॉट स्क्वायर के क्या हो जाएगा, 2 क्यू जे डॉट होगा, तो क्यू 2 2 कैंसिल, क्या बचेगा m q j dot plus ये माइनस क्यू फाई, ये जो है क्यू जे डॉट के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन करूँगा तो ये ज़ीरो हो जाएगा, और ये माइनस माइनस प्लस, ठीक है, और ये क्यू जे डॉट का डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा, तो मुझे मिल जाएगा प्लस क्यू अपॉन सी और ए जे, ठीक है। Putting this in Hamiltonian we get, अब ये होता है हमारे पास Hamiltonian फंक्शन, ठीक है। इसमें जब हम पुट करेंगे, ठीक है, वैल्यू की ये पी जे का वैल्यू है और ये क्यू जे डॉट, तो हमें क्या मिलेगा, एच इक्वल टू मिल जाएगा हमें समीशन जे, ये पी जे का वैल्यू इतना मुझे मिल गया है तो मैं पुट कर दिया m q j dot plus q upon C A j into इसका Q j dot minus L, ठीक है। अब ये क्या हो जाएगा, summation j m q j dot square हो जाएगा, ये वाला m q j dot square, ठीक, plus q upon C summation j क्या हो जाएगा, q j dot into A j minus L, ठीक है। सिंस टी इक्वल टू क्या होता है, यहाँ पर देखिए summation j 1/2 m q j dot square है, ये हमारे पास टी इक्वल टू, उसी को तो हमने यहाँ पर पुट किया है, ठीक है, मतलब ये यहाँ पर पुट किया है, तो यहाँ पर मैं 2 का इससे मल्टीप्लाई कर दूँ तो 2t equal to में मुझे मिल जाएगा summation j m q j dot square मिल जाएगा। अब ये जो है यहाँ पर है देखिए, तो यहाँ पर मैं 2t रख सकता हूँ, तो रख दीजिए h equal to 2t plus q upon C summation j q j dot into A j। अब एल का वैल्यू देखिए, यहाँ पर फिर से एल का वैल्यू मेरे पास यहाँ पर है, तो क्या हो जाएगा, एल का वैल्यू ये फिर से माइनस एल है तो माइनस टी हो जाएगा, यहाँ ये माइनस टी और माइनस ये प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो प्लस ये क्यू फाई और ये माइनस माइनस प्लस और इसका माइनस माइनस हो जाएगा, माइनस क्यू अपॉन सी, ठीक है, summation j Q j dot into A j। अब ये वाला, ठीक है, मतलब ये भी क्या हो जाएगा, वेलोसिटी है, जनरलाइज्ड वेलोसिटी हो जाएगा, तो summation j Q j dot और ये जो है मतलब ए जे हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा फिर यहाँ पर देखिए, अब ये टर्म और ये टर्म दोनों सेम है, बस ये माइनस में है ये प्लस में है, तो दोनों क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा यहाँ पर। तो मुझे क्या मिलेगा, और 2t में से एक टी गया तो टी, तो एच इक्वल टू क्या मिल गया, टी प्लस क्यू फाई मिल गया, ठीक है। तो ये होता है हमारा क्या होता है, Hamiltonian होता है, ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक चार्ज पार्टिकल के लिए। तो टी का वैल्यू मैं फिर से यहाँ पर इससे मैं फिर से पुट कर सकता हूँ p square upon 2m, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो p आया है वो जनरलाइज्ड मोमेंटम होगा फिर, ठीक है। तो p square upon 2m plus q phi, ये हमारा होता है Hamiltonian for a charge particle in an electromagnetic field. Thanks for watching the video.